आजकल हर कोई इंटरनेट के जरिए अक्रॉस दी ग्लोब कनेक्टेड है। ये एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां कल्चर, ट्रेडिशन, आइडियाज फ्लो होते हैं सीमलेसली। लेकिन डिजिटल वर्ल्ड काफ़ी सारे चैलेंजेस भी लाता है, जैसे कल्चर क्लैशेस, मॉरल वैल्यूज में कॉन्फ्लिक्ट। अभी सबसे बड़ा और लगातार चलते आने वाला जो इशू है वो है पोर्नोग्राफी का, जो कि वर्ल्ड वाइड डिबेट का हॉट टॉपिक बना हुआ है। दिन ब दिन जैसे जैसे इंटरनेट का यूज बढ़ रहा है, चीज़ें डेवलप हो रही है, वैसे वैसे obscenity का कंजप्शन और डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ता ही चला जा रहा है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि cyber obscenity क्या है, ये कहाँ से आया, इसके लिए क्या-क्या लॉज हैं, इसमें क्या-क्या पनिशमेंट है, कुछ केस लॉज भी देखेंगे और आखिर में हम जानेंगे कि cyber obscenity का जो सोशल लाइफ पर जो इम्पैक्ट पड़ता है उसके लिए क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। नमस्ते, मेरा नाम advocate Pranay Bhagat, cyber law enthusiast, techno legal adviser. पहले दो बेसिक चीजों के बारे में जान लेते हैं, वो है cyber space and obscenity. Cyber space एक वर्चुअल एनवायरनमेंट है जहां ऑर्गेनाइज कंप्यूटर की एक्टिविटी होती है। Obscenity एक लीगल कंसेप्ट है जिसमें कार्य या स्टेटमेंट शामिल होते हैं जो कि मॉरलिटी को स्ट्रांगली ऑफेंड करते हैं। हालांकि obscenity की कोई यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, मगर कई लॉज में इसे अलग-अलग तरीके से एड्रेस किया गया है। India में सुप्रीम कोर्ट ने obscenity को इस तरीके से एक्सप्लेन किया है, जो भी कंटेंट या एक्ट रिपल्सिव है, ऑफेंसिव टू मॉडेस्टी है, फ्लिफ्टी है, इनडिसेंट है या लुइड है, उसे ऑब्सीन माना जाएगा। आगे बढ़ने से पहले हम इन टर्म्स को समझ लेते हैं। रिपल्सिव का मतलब यह होता है कि कोई भी कंटेंट या मटेरियल जो कि किसी में घोर नफरत पैदा कर दे उसे रिपल्सिव कहा जाता है। ऑफेंसिव टू मॉडेस्टी, इसका मतलब यह है कि कोई भी कंटेंट या मटेरियल जो कि डिसेंसी और मॉडेस्टी के सोशली एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट है उसे ऑफेंसिव टू मॉडेस्टी माना जाएगा। फ्लिफ्टी, इसका मतलब यह होता है कि कोई भी कंटेंट जो कि डर्टी हो, मॉरली इम्प्योर हो और उससे किसी की भावनाओं को ठेस पहुंच सकती हो, उसे फ्लिफ्टी कहा जाता है। इनडिसेंट, इसका मतलब यह होता है कि कोई भी ऐसा कंटेंट जो कि मॉरली किसी भी सोसाइटी के लिए ऑफेंसिव या इनअप्रोप्रिएट हो और वो सेक्सुअली सजेस्टिव, एक्सप्लिसिट और ऑफेंसिव इन नेचर हो, उसे इनडिसेंट माना जाएगा।
लुइड, इसका मतलब ये होता है कि ऐसा कोई भी कंटेंट जिसका इंटेंट सेक्सुअल डिजायर और सेक्सुअली एक्सप्लिसिट चीज़ों को जगाना हो, उसे लुइड कहा जाता है। ये डिसाइड करना कि ये पर्टिकुलर मटेरियल इलीगल है कि नहीं, वो काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता है, क्योंकि India में जिसे ऑब्सीन माना गया है उसे दूसरे देश में अलग तरीके से भी देखा जा सकता है। रेजाइना वर्सेस Hicklin केस में Hicklin test आया था। इसके अनुसार किसी भी ओपन माइंडेड व्यक्ति को हर्ट किया जा सके या उसे करप्ट किया जा सके तो उसे ऑब्सीन माना जाएगा। 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने Hicklin test को डिसअप्रूव कर दिया और कहा कि ऑब्सीन मटेरियल को कम्युनिटी स्टैंडर्ड के हिसाब से टेस्ट किया जाना चाहिए, ना कि Hicklin test से। Obscenity तो ह्यूमन हिस्ट्री से चली आ रही है, मगर cyber obscenity एक नया फिनोमेना है जो कि इंटरनेट के आने से आया है। The National Science Foundation NSF ने 1980 के मिड में ही इंटरनेट डेवलप कर लिया था, मगर तब उसे वर्क रिलेटेड एक्सेस के लिए ही रखा गया था। 1991 में इसे कॉमर्शियल पर्पस के लिए भी ओपन कर दिया था। तब से प्रत्येक व्यक्ति के कंप्यूटर में, मॉडेम में, मोबाइल में इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी मिल गई है। जब से एक्सेसिबिलिटी मिली है तब से साइबर स्पेस में cyber obscenity का फ्लो बढ़ता ही चला जा रहा है। अलग-अलग कंट्रीज में, डिफरेंट सोशल क्लासेस में cyber obscenity स्प्रेड होती ही जा रही है। मगर पोर्नोग्राफी इंडस्ट्री का legal status country to country vary कर सकता है। जैसे कुछ कंट्रीज ने अडल्ट एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को कुछ एक्सटेंट तक अप्रूव कर रखा है, वहीं बाकी कंट्रियों ने बिल्कुल ही बैन कर रखा है। India उनमें से एक है। IPC के Section 292 के अनुसार ऑब्सीन कंटेंट वाली बुक, इमेज, फिल्म को सेल करना, बाय करना, रेंट करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, पब्लिकली एग्जिबिट करने को क्रिमिनल ऑफेंस माना गया है। IT Act के Section 67 के अनुसार ऑब्सीन कंटेंट को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ट्रांसमिशन करना, पब्लिश करना या डिस्ट्रीब्यूट करने को एक क्राइम माना गया है। The Indecent Representation of Women Prohibition Act 1986 किसी भी एडवर्टीजमेंट, पब्लिकेशन या दूसरे फॉर्म ऑफ मीडिया से वुमेन का इनडिसेंट रिप्रेजेंटेशन होता है तो वो वुमेन की मॉडेस्टी के लिए डेरोगेटरी और डीमीनिंग हो या उसका पर्पस वुमेन का ऑब्जेक्टिफिकेशन एंड एक्सप्लॉयटेशन हो तो उसे क्राइम माना जाएगा।
IPC के Section 292 में अगर व्यक्ति पहली बार कन्विक्ट होता है तो उसकी पनिशमेंट है imprisonment up to two year and fine up to two thousand. अगर व्यक्ति दूसरी बार या उससे ज़्यादा बार कन्विक्ट होता है तो पनिशमेंट है imprisonment up to five year and fine up to five thousand. IT Act के Section 67 में अगर व्यक्ति पहली बार कन्विक्ट होता है तो उसकी पनिशमेंट है imprisonment up to five year and fine up to ten lakh rupees. अगर वापस से व्यक्ति सेम सेक्शन में कन्विक्ट होता है तो imprisonment up to seven year and fine up to ten lakh rupees punishment हो सकती है। Aveek Sarkar versus state of West Bengal. इस केस में ऐसा हुआ था कि कुछ इंडियन न्यूज़पेपर और मैगजीन वालों ने बोरिस बेकर और उसकी डार्क स्किन टोन फियांसे की हाफ न्यूड पिक्चर रिपब्लिश कर दी थी, तो उनके ऊपर Section 292 के अगेंस्ट केस लगाया गया। तो इसका डिसीजन देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसे ऑब्सीन नहीं माना जा सकता है। जब हमने इसे कम्युनिटी स्टैंडर्ड के हिसाब से टेस्ट किया तो ऐसा पता चला। ये पिक्चर एक मैसेज के साथ आई है तो उसे भी देखना जरूरी है। इस पिक्चर में वो लव प्रमोट कर रहे हैं और रेसिज्म और कलर प्रैक्टिस के अगेंस्ट खड़े हैं, तो इसे ऑब्सीन नहीं माना जा सकता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सोमेश बोस वर्सेस अमल मित्रा में यह कहा कि वल्गरिटी के कंसेप्ट को हर देश के कल्चर और एथिक्स के हिसाब से देखना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि जो दूसरे देश में अलाउ है वही हमारे देश में भी फिट हो जाए। दूसरा केस है Suhas Katti versus state of Tamil Nadu. ये India का फर्स्ट साइबर ऑब्सीन केस है जिसमें कन्विक्शन हुआ था। इस केस में ऐसा हुआ कि अक्यूज ने विक्टिम को प्रपोज किया, लेकिन विक्टिम ने मना कर दिया और दूसरे से शादी कर ली। हालांकि कुछ समय बाद विक्टिम का डाइवोर्स हो गया। उसके बाद अक्यूज ने फिर प्रपोज किया, विक्टिम ने फिर मना कर दिया। कुछ समय बाद विक्टिम के याहू मैसेज ग्रुप पर ऑब्सीन, डिफेमेटरी और अनोइंग मैसेजेस आने लगे। फिर विक्टिम ने पुलिस में कंप्लेन की। कंप्लेन करने के बाद इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला अक्यूज तो वही है जिसने विक्टिम को प्रपोज किया था, और मना करने के बाद उसका पूरा यही मोटिव था कि वो वुमेन को हरेस कर सके। तो कोर्ट ने उसे IPC के Section 469, 509 और IT Act के Section 67 में गिल्टी माना।
एक्सप्लिसिट और इनअप्रोप्रिएट कंटेंट जो भी इंटरनेट पर अवेलेबल है उससे सोसाइटी पर एक हार्मफुल इफेक्ट पड़ता है। इससे नौजवानों पर, लोगों के रिलेशनशिप पर और फैमिली में कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो सकते हैं। इससे सोसाइटी को हार्म पहुंचता है और साइबर बुलिंग और हरेसमेंट के केसेस भी बढ़ते हैं। इसको एड्रेस करने के लिए क्या स्टेप्स लेने चाहिए उनके बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले क्या-क्या प्रॉब्लम्स है उसे जान लेते हैं। यूथ एंड चिल्ड्रन, सबसे पहले यूथ एंड चिल्ड्रन के बारे में बात करते हैं। इनके लिए ये सबसे रिस्की बात है, क्योंकि ये अगर cyber obscenity कंटेंट कंज्यूम करेंगे तो इनके माइंड पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है। इनके माइंड में रिलेशनशिप के लिए डिस्टॉर्टेड परसेप्शन बन सकता है या इन्हें साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस भी हो सकता है। Family and relationship, family relationship में कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, परिवार में कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो सकते हैं, कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन हो सकता है और लोगों के बीच में ट्रस्ट भी डगमगा सकता है। इस तरीके के एक्सप्लिसिट कंटेंट के कंजम्पशन से पार्टनर के इंटीमेट रिलेशनशिप पर इम्पैक्ट हो सकता है, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन बन सकती है और उससे सेंस ऑफ डिससेटिस्फेक्शन हो सकता है। अब हम जान लेते हैं इनको सॉल्व करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं। पब्लिक अवेयरनेस एंड एजुकेशन, आप अपने आसपास के लोगों को अवेयर कर सकते हैं, उन्हें ये बता सकते हैं कि cyber obscenity के कंटेंट के कंजप्शन से क्या-क्या रिस्क हो सकते हैं, क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। अपने घर वालों को और दोस्तों को साइबर सेफ्टी के बारे में एजुकेट करें, उन्हें बताएं कि डिजिटल स्पेस में चीज़ें डालना कितना रेस्पॉन्सिबिलिटी का काम है और बच्चों को एक्सप्लिसिट कंटेंट के एक्सपोजर से प्रोटेक्ट करें। Digital literacy and parental control, अपने आसपास के लोगों को डिजिटल स्पेस के बारे में एजुकेट करें और पेरेंटल कंट्रोल टूल्स का यूज़ करें और सेफ ब्राउजिंग प्रैक्टिस को अपनाएं, जिससे बच्चों को एक्सप्लिसिट कंटेंट से प्रोटेक्ट किया जा सकता है। सपोर्ट सिस्टम एंड काउंसलिंग, अगर कोई व्यक्ति cyber obscenity का शिकार होता है तो उसकी हिम्मत बांधें, अगर ज़रूरत लगे तो लीगल हेल्प लें और काउंसलिंग की आवश्यकता है उस व्यक्ति को तो काउंसलिंग ज़रूर करवाएं, क्योंकि ऐसे समय में उन्हें एक सहारे की, रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत होती है, तो उन्हें सपोर्ट ज़रूर करें। यहाँ हमने कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स और उन्हें सॉल्व करने के लिए स्टेप्स जो होते हैं उनके बारे में ही बात की है। इसके अलावा भी कई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और उनको सॉल्व करने के लिए अलग-अलग स्टेप्स भी हो सकते हैं।
तो आज के वीडियो में हमने जाना कि Cyber obscenity क्या होता है, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, इसके लिए क्या-क्या लॉज हैं, क्या-क्या पनिशमेंट हैं, कुछ केस लॉज भी देखे हमने और सोशल इम्पैक्ट भी जाना Cyber obscenity का जो सोशल लाइफ पर पड़ता है। एट लास्ट हम यही कहना चाहते हैं कि आप इंटरनेट सर्फिंग करें और खूब मज़े से करें, मगर डिजिटल स्पेस में क्या पोस्ट करना है उसका ध्यान हमें रखना चाहिए। अपने घर के बड़ों को और बच्चों को भी इसके बारे में बताएं। ज़्यादातर ये देखा गया है कि Cyber obscenity के मामले में विमेन विक्टिम होती है। अगर आप cyber safety tips for women पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में सी एस डब्ल्यू लिखकर ज़रूर बताएं हमें। और अगर इस वीडियो पर 25 कमेंट आ जाते हैं तो जल्दी इस टॉपिक पर हम वीडियो ले आएंगे। I hope आपको ये कंटेंट यूजफुल लगा हो। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।